हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे हैं आप सब गाइस? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मेरी दुआ है आप सब के लिए कि आप सब हमेशा बहुत ही अच्छे रहें, सेहतमंद तंदुरुस्त रहें, कामयाबी दे अल्लाह आप सबको। गाइस ये देखिए मेरा चना और harimoong जो मैं रात को भिगो देती हूँ। डेली तो नहीं खाती हूँ गाइस, जैसे एक दिन गैप करके या दो दिन गैप करके मैं इसे भिगो देती हूँ और खाती हूँ खाली पेट में। मैं अभी मेरा गर्म पानी पी चुकी हूँ और अभी कुछ देर के बाद ये मैं चना और harimoong खाऊंगी। तो गाइस आज संडे है, आज का क्या प्लान है आपका? आप सब कहीं घूमने जा रहे हैं, कहीं पिकनिक पे जा रहे हैं या घर पे ही रह के एंजॉय करना है आपको, अच्छे टाइम क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है फैमिली के साथ में? गाइस मैं तो घर पे ही हूँ, मेरी रिदा भी मेरे पास ही है और कहीं भी जाने का प्लान तो किया नहीं है मैंने, because, uh, मन भी नहीं करता है गाइस। uh, पापा वहाँ हॉस्पिटल में हैं मुंबई में सात, uh, जनवरी से और आज, uh, ट्वेंटी सेकेंड है ना, ट्वेंटी सेकेंड है गाइस, <laughs> I am sorry अगर, uh, ट्वेंटी थर्ड होगा तो। तो <clears throat> guys चना खाने के, अ, भीगे चने खाने के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं गाइस। चलिए मैं कुछ फ़ायदे आपको बता देती हूँ। भीगे चने खाने से आपका वो डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है ये डाइजेस्टिव सिस्टम, जिसे पाचन, पाचन बोलते हैं प्रक्रिया, उसको सही करता है ये, पाचन शक्ति को मज-, मजबूत करता है ये, और हार्ट हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद है, हार्ट हेल्थ के लिए, और कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता है ये, खून की कमी को दूर करता है ये, और लेडीज़ के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये भीगे चने खाना। मैं ऑनेस्टली बताऊँ, मैं डेली नहीं खाती हूँ गाइस, एक दिन दो दिन तीन दिन गैप कर कर के मैं इसे भिगो देती हूँ, क्योंकि गाइस ये महंगे मिलते हैं तो मैं कहाँ से ख़रीदूँगी, <laughs> इसीलिए, इसीलिए भी मैं डेली नहीं खाती हूँ, डेली नहीं भिगोती हूँ, और, अ, कुछ कुछ दिन पे मैं खाती हूँ और कभी-कभी डेली भी खा लेती हूँ। तो और harimoong के तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं गाइस, इसमें ना विटामिन एंड मिनरल्स होते हैं जो इंसान के हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में बहुत ही हेल्पफुल होता है harimoong, और, अ, एंटी फंगल गुण होते हैं इसमें गाइस, खून की कमी को भी दूर करता है ये, एंटीऑक्सीडेंट इसमें गुण होते हैं, और हाइपरटेंशन से ये बचाव करती है, और कैंसर के ख़तरे को भी ये कम करती है harimoong जो है गाइस।
और वज़न घटाने में भी ये हेल्पफुल होती है harimoong. तो ये कुछ फ़ायदे मैंने आपको बताए गाइस। I hope आपको अच्छा लगा होगा सुन के, शायद ये जानकारी आपके कुछ काम आएगी। और मैं देखिए अभी ये दलिया बनाऊंगी मेरे बाबू के लिए। दलिया को बनाने में भी बहुत इजी है गाइस, कुछ नहीं करना होता है। थोड़ा सा दलिया ले लीजिए हाफ़ कटोरी, और चार चम्मच वो पीली वाली छोटी वाली जो दाल होती है मूंग दाल, वो ले लीजिए। और फिर उसे कुकर में मैं धोकर डाल देती हूँ और फिर उसमें थोड़ा सा पानी डाल देना है और दो चुटकी हल्दी और बाकी स्वाद के अनुसार नमक, और अंदाज़ से ही पानी डालना है, ना ज़्यादा होना चाहिए ना ज़्यादा कम होना चाहिए गाइस। और धीमी आंच पे, पहले तो तेज़ आंच पे एक सीटी लगने देना है दलिया को, और फिर धीमी आंच पे ट्वेंटी मिनट्स के लिए उसे पकाना है। दलिया इज़ रेडी। तो गाइस मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट अगले vlog में, और मैं कोशिश करूँगी कि डेली ही vlog शूट करूँ, अपलोड करूँ। Thank you so much for watching guys, thank you so much for listening and I love you all guys. Please आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है गाइस कि आप सब Rida Hayat Vlogs और रिदा शमा दोनों मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस देखिए, मेरे शॉर्ट्स देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मुझे सपोर्ट करिए। I really really need your support guys. और मेरे पापा जो कैंसर पेशेंट हैं, जो कि मुंबई में हैं, अभी सात जनवरी से हैं, अभी तक नहीं आए हैं, उनको वहाँ पे फिर से कीमो चढ़ रहा है। और 2018 में भी छः साइकिल कीमो हम लोग चढ़वा चुके हैं, फिर से बार बार कैंसर उनका वापस आके फिर से बढ़ जा रहा है, बहुत तकलीफ़ में है वो गाइस। तो आप सब दुआ करिए प्लीज़ गाइस, जुमा की नमाज़ में और हर दिन की पाँच वक्त की नमाज़ में आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब मेरे पापा के मुकम्मल शिफ़ा के लिए और हयात में खैर बरकत के लिए, कैंसर से निजात के लिए आप लोग दुआ करिए अल्लाह से। और thank you so much for everything guys, for watching my vlogs, for listening for listening to me and love you all. Take care, अपना ख्याल रखिए गाइस। किसी भी छोटी से छोटी बीमारी को भी गाइस नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए लंबे समय के लिए, क्योंकि लंबे समय के लिए इग्नोर करते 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 वो कोई मेजर कोई बड़ा वो डिज़ीज़ बन जाता है गाइस। तो हर तरह से अपना ख्याल रखिए, एक्टिव रहिए, वर्कआउट करिए और अपना ख्याल रखिए, चेकअप करवाइए, रेगुलर अपना चेकअप करवाइए कम से कम महीने महीने पे, कि कोई छोटी सी बीमारी कोई बड़ा रूप ना ले ले। मेरे पापा के लिए दुआ करिए गाइस प्लीज़, उनकी मुकम्मल शिफ़ा के लिए, उनके हयात में खैर व बरकत के लिए, उनकी सेहत तंदुरुस्ती के लिए हम लोग सब तो कर ही रहे हैं। और हर जगह पे मैं दुआ करवाती हूँ मेरे पापा के लिए, क्योंकि हर औलाद अपने माँ बाप को दिखाए या ना दिखाए, प्यार तो करते ही हैं सब, जताते बहुत कम हैं बट सारी औलाद अपने माँ बाप को प्यार करती है, इज़्ज़त करती है, कदर करती है और फ़िक्र भी करती है गाइस। I really believe कि सब लोग करते हैं। Thank you so much guys. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में। बाय। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन।